Hello everyone, hope you all are fit and fine and enjoying your study at home with your parents. Student, आज हम लोग स्टार्ट करेंगे next exercise that is 5.9. As you all can see that exercise here. इस Exercise में हम लोग नंबर्स को मल्टीप्लाई करना सीखेंगे। हम लोग कैसे मल्टीप्लाई करते हैं किसी भी डेसिमल नंबर को। स्टूडेंट मल्टीप्लाई करना प्लस और माइनस करने की तरह मल्टीप्लाई करना भी बहुत ही आसान है। यहाँ पर कुछ खास नहीं करना होता है। पहले आप नंबर को मल्टीप्लाई करिए और इसके बाद प्लेस काउंट करके आप पॉइंट को लगा देते हैं, ठीक है। जैसे यहाँ पर अगर आपको 8.45 में मल्टीप्लाई करना है 8 से, स्टूडेंट पहले पढ़ने का तरीका सीख लीजिए, कैसे हम नंबर्स को पढ़ते हैं डेसिमल नंबर के लिए। 8 हो गया, 8.45 कभी नहीं बोलेंगे, 8.45 एक एक नंबर को बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे 8.45 में आप 8 से मल्टीप्लाई करिए, तो बिल्कुल उसी तरह से इसे समझ लीजिए कि ये 845 को आप 8 से जिस तरह से मल्टीप्लाई करते हैं बिल्कुल उसी तरह से आप 8.45 को भी मल्टीप्लाई करेंगे। तो यहाँ पे टेबल काउंट करिए, 5 की टेबल, 8 की टेबल 5 टाइम, 8 5 जा 40, 40 का 0 राइट करेंगे, 4 हो जाएगा कैरी, 8 4 जा 32, 32 प्लस 4 क्या हो जाएगा 36, 36 का यहाँ पर 6 राइट करेंगे और 3 कैरी हो जाएगा। 8 8 जा 64, 64 प्लस 3 67 हो गया। अब आप क्या करेंगे, यहाँ पे दो नंबर के बाद पॉइंट था तो आप टू नंबर के बाद काउंट करके यहाँ पर पॉइंट लगा देंगे और ये इसका आंसर हो गया। कुछ नहीं करना, जैसे मल्टीप्लाई करते आए हैं बिल्कुल उसी तरह से आप मल्टीप्लाई करेंगे। सी में परेशान होने की ज़रूरत नहीं, 0.6 से कैसे मल्टीप्लाई करेंगे तो आप ये समझिए कि यहाँ पर सिर्फ 6 है, ठीक है। तो आप 6 से इस नंबर में मल्टीप्लाई करिए, अभी पॉइंट पर ध्यान नहीं जाएगा। तो आपने किया सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स का आप यहाँ 6 राइट करेंगे और 3 क्या हो जाएगा carry, six zero zero three carry three हो जाएगा। अगेन 6 0 0, 6 की टेबल 0 टाइम काउंट करेंगे 0 आएगा। सिक्स सेवन जा, सिक्स सेवन जा क्या हो जाएगा 42, और 42 का आप यहाँ पे 42 राइट करेंगे। अब देखिए दो नंबर पर यहाँ पॉइंट था और एक नंबर पर यहाँ पॉइंट था, तो अगर टोटल पॉइंट का प्लेस काउंट करें तो कितना हो गया 2 प्लस 1 3। तो अब यहाँ पर आप 3 नंबर के बाद पॉइंट लगाएंगे, ठीक है।
सो स्टूडेंट आप इस तरह से क्या करेंगे, बिल्कुल ऐसे ही मल्टीप्लाई करेंगे। देखिए यहाँ पे हमने क्या किया, 0.6 में जब भी मल्टीप्लाई करना था तो इसे 6 समझकर इसमें मल्टीप्लाई किया और फिर हमने पॉइंट को काउंट करके यहाँ पे प्लेस किया। जैसे यहाँ पर आफ्टर टू नंबर डेसिमल था और यहाँ पे आफ्टर वन नंबर डेसिमल था, तो टू प्लस वन थ्री हो गया, तो आपने यहाँ पे थ्री नंबर के बाद डेसिमल प्लेस कर दिया है। ठीक है, सेम एस आपको यहाँ पर भी करना होगा। आप क्या करेंगे, यहाँ पर सिक्सटी थ्री पॉइंट फाइव को मल्टीप्लाई करेंगे वन पॉइंट एट से। कैसे करेंगे इसे, देखिए यहाँ पर राइट कर लेते हैं, क्योंकि यहाँ पे टू डिजिट आ रही हैं लास्ट में, तो इसे आपको प्रॉपर तरीके से राइट करना पड़ेगा। ये आपने कर दिया। अब आप इसे इस तरह से समझ के मल्टीप्लाई करिए कि आप 18 से मल्टीप्लाई कर रहे हैं 635 में, तो क्या करते हैं आप, 8 की टेबल काउंट करते फाइव टाइम, एट फाइव जा फोर्टी, ज़ीरो राइट करते, थ्री कैरी हो गया, एट थ्री जा twenty four, twenty four plus three क्या हो जाएगा ट्वेंटी सेवन, यहाँ पर सेवन राइट करेंगे, टू कैरी हो जाएगा। अगेन अब क्या करेंगे आप, एट की टेबल काउंट करेंगे सिक्स टाइम, एट सिक्स जा forty eight, forty eight plus two fifty, right कर दिया। अब यहाँ पर ज़ीरो करेंगे, फिर नेक्स्ट नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे, वन फाइव जा फाइव, वन थ्री जा थ्री, वन सिक्स जा सिक्स, प्लस करिए यहाँ पर ज़ीरो, सेवन प्लस फाइव क्या आ जाएगा यहाँ पे थर्टीन, सॉरी ट्वेल्व, ट्वेल्व का टू राइट करेंगे, one carry, zero plus three plus one carry, four, five plus six eleven. अब आंसर में आप पॉइंट लगाएंगे। देखिए यहाँ पे क्वेश्चन में क्या था, आफ्टर अ नंबर पॉइंट था और यहाँ पर आफ्टर अ नंबर पॉइंट था, बिफोर अ नंबर पॉइंट यहाँ पर भी था, बिफोर अ नंबर यहाँ पर भी, मतलब एक नंबर के पहले वहाँ, एक नंबर के पहले यहाँ। तो अगर दोनों को प्लस करते हैं तो कितना हो गया टू, तो यहाँ पर आप टू नंबर के बाद पॉइंट प्लेस कर देंगे। क्लियर हुआ? बहुत सिंपल है, कुछ भी टफ नहीं है, कुछ खास नहीं करना होता है आपको, बिल्कुल उसी तरह से आपको मल्टीप्लाई करना है जैसे आप मल्टीप्लाई करते हैं, बस पॉइंट को काउंट करके सही प्लेस पर आपको यूज़ करना है। ठीक है, देन स्टूडेंट आप जो रेस्ट बचे हुए प्रॉब्लम्स हैं उनको बिल्कुल इसी तरह से सॉल्व करेंगे। जैसे कि आप इधर देख सकते हैं बी है या फिर यहाँ पे डी है और एफ है, उसी तरह से करना है। यहाँ पर जैसे आप क्या करेंगे, इसे फाइव समझकर मल्टीप्लाई करेंगे। ठीक है, आपको कोई एक्स्ट्रा नंबर नहीं समझना है इसे। फाइव से आप क्या करेंगे, आप इस तरह से मल्टीप्लाई करेंगे जैसे आपने फाइव से इसमें मल्टीप्लाई किया हो। ठीक है, तो आप इसे लिखेंगे कैसे अपनी कॉपी में, जैसे इसे कॉपी में राइट करना है, इसे बुक वर्क नहीं है कि आप यहाँ पर फिल करके और ऐसे ही राइट कर दें। यहाँ पे मल्टीप्लाई करेंगे प्रॉपर तरीके से, जो भी आंसर आएगा आप उसमें पॉइंट लगाएंगे। फिर जब आपको नेक्स्ट क्वेश्चन लिखना होगा मीन्स सी, तो यहाँ पर भी आप क्या करेंगे, इसको मल्टीप्लाई करते टाइम आप यही करेंगे, इस तरह से लिखेंगे। लेकिन मैंने मल्टीप्लाई करना आपको सिखाया है कि आप सिर्फ सिक्स समझकर इसे मल्टीप्लाई करेंगे और फिर पॉइंट को काउंट करके पॉइंट प्लेस कर देंगे। बिल्कुल इसी तरह से आप यहाँ पर भी करेंगे, सारे नंबर को मल्टीप्लाई के फॉर्म में लिखेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे, उसका आंसर लिखेंगे और उसके बाद पॉइंट यूज़ करेंगे। क्लियर हुआ सभी को? तो बिल्कुल इसी तरह से आपको ये सारे प्रॉब्लम्स अपनी कॉपी में करने हैं। तो बस आज के लिए बच्चों इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम इसके क्वेश्चन नंबर सेकंड और थर्ड को सॉल्व करना सीखेंगे।